प्यारे बच्चों, हमारे YouTube channel Student Care Plus पर आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आप यह जो पद देख रहे हैं, यह कक्षा बारह हिंदी साहित्य पाठ सात तुलसीदास वाले पाठ का है। बच्चों, इस पद से पूर्व तुलसीदास वाले पाठ का एक काव्यांश भरत राम का प्रेम, जिनके तीन वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं बच्चों, वहां से आप संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेष देख सकते हैं। आज बच्चों हम जो पहला पद है इसके संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेष के बारे में चर्चा करेंगे। तो बच्चों देखो, सबसे पहले बात करते हैं इस पद के संदर्भ की। तो बच्चों इसका जो संदर्भ है वह इस प्रकार हो सकता है, आप देख रहे हैं बच्चों स्क्रीन पर। इसमें हमने बताया है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित बहुमुखी प्रतिभा के धनी कवि तुलसीदास द्वारा रचित गीतावली नामक काव्य से लिया गया है। इस अंश को हमारी पाठ्य पुस्तक में पद शीर्षक से संकलित किया गया है। अब बात करें बच्चों इसके प्रसंग की, तो इस अंश में राम के वन गमन के उपरांत, राम के वन गमन के पश्चात माता कौशल्या के हृदय की विरह वेदना एवं मनस्थिति का चित्रण किया गया है। अब बात करें बच्चों इसकी व्याख्या की, तो व्याख्या की जो प्रारंभिक पंक्तियां हैं बच्चों वह बहुत प्रभावशाली होनी चाहिए, ताकि एग्जामिनर को देखते ही यह आभास हो कि वास्तव में बच्चे ने बहुत शानदार और बहुत अच्छा लिखा है। तो यहाँ प्रारंभिक पंक्तियों की बात करें बच्चों व्याख्या की, तो भक्ति काल की राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि तुलसीदास कहते हैं कि माता कौशल्या राम के द्वारा प्रयोग में। आगे बच्चों यहाँ हम इस पद में व्याख्या के माध्यम से देखते हैं कि इसकी व्याख्या करते हैं कि आगे इसमें कौन सी पंक्तियाँ जुड़ने वाली हैं। तो यहाँ बच्चों अपने को देखना है, यहाँ इस काव्यांश में कहा गया है कि जननी निरखती बान धनुहैया, कि माता कौशल्या है वह राम के वियोग में राम के द्वारा प्रयोग में लाई हुई जो लाए हुए जो छोटे धनुष बाण हैं, बाण धनुहिया जो धनुष बाण हैं, उनको देख रही है। यहाँ कवि तुलसीदास जी कह रहे हैं कि माता कौशल्या राम के द्वारा प्रयोग में लाए गए छोटे से धनुष बाण को देखकर अपने पुत्र राम का स्मरण कर रही है, प्रभु श्री राम को याद कर रही है। कवि तुलसीदास जी कह रहे हैं कि बार बार उर नैनन लावती प्रभु जू की ललित पनहिया।
प्रभु श्री राम की कोमल जूतियों को माता कौशल्या कभी तो अपनी आंखों के पास लाती है और कभी उन्हें बड़े प्रेम से अपने हृदय से लगा लेती है। अर्थात कवि तुलसीदास जी कह रहे हैं, श्री राम को जब चौदह वर्ष का वनवास मिला था और पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए वो वन चले गए थे, तो उसकी याद में वे बार बार वे राम की जूतियां लेकर बड़े प्रेम से उन्हें कभी आंखों के सामने लाती हैं तो कभी स्नेह में भरकर उन्हें छाती से लगा लेती हैं। उर उर का मतलब हृदय होता है और नैननी का मतलब नेत्र होता है। अर्थात प्रभु श्री राम की ज्योतियों को कभी आंखों के पास लाती हैं तो बड़े प्रेम से भरकर कभी हृदय से लगा लेती हैं। आगे कवि कह रहे हैं कि कबहूँ प्रथम जू जाय जगावती कही प्रिय वचन सवारे। और कभी यहाँ कवि तुलसीदास जी कहते हैं कि कभी उन्हें ऐसा लगता है कि राम अयोध्या में ही हैं। कबू प्रथम जू जाय जगावती कही प्रिय वचन सवारे, उन्हें लगता है कि राम अयोध्या में ही हैं, इसलिए पहले की तरह ही वे सुबह होते ही उनके कक्ष में जाकर उन्हें जगाती हुई प्रिय वचन कहती हैं। उन्हें लगता है कि राम अयोध्या में है, इसलिए पहले की भांति सबसे पहले सुबह उठते ही वो प्रभु श्री राम के कक्ष में जाते हैं। कबू प्रथम पहले प्रभु श्री राम के कक्ष में जाते हैं, जो जो यानी पहले की भांति, जो जाई जगावती पहले की बातें उन्हें जगाते हैं, कही प्रिय वचन सवारे, और प्रभु श्री राम को जगाने के लिए प्रिय वचन कहती हैं। और क्या कहती हैं बच्चों? उठौ तात, कि हे पुत्र उठो, हे तात उठो, बलि मातु बदन पर, तुम्हारी जो माता है तुम्हारे सुंदर मुख पर बलिहारी जाती है। तुम्हारी माता है बलि मातु बदन पर, तुम्हारे सुंदर मुख पर बलिहारी जाती है। अनुज सखा सब द्वारे, आगे कह रही है कि जो तुम्हारे छोटे भाई हैं और जो तुम्हारे मित्र हैं वह द्वार पर खड़े तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। उठकर देखो भाई, जो तुम्हारे छोटे भाई हैं, उठ उठकर देखो तात, जो तुम्हारे छोटे भाई और जो सखा हैं वह सब दरवाजे पर खड़े तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। आगे कवि तुलसीदास से कहते हैं कि कबहूँ कहती यूं बड़ी बार भई जाऊ भूप पे भैया। यहाँ भूप राजा दशरथ के लिए आया है और माता जो कौशल्या है वह कभी इस प्रकार से कहती है, कभी कहती है कि बड़ी देर हो गई है, कबहू कहती यूं, कभी इस प्रकार से कहती है कि बड़ी बार भई, बड़ी देर हो गई है, जाहू भूप पे, देखो राजा दशरथ हैं वो तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं, तुम वहां जाओ। राजा दशरथ हैं भैया तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं, तुम वहां जाओ। और आगे कह रही है वो कवि तुलसीदास जी कह रहे हैं कि बंधु बोली जय जो भावे गई निछावरी मैया। बंदी बोली और और तुम्हारे भाइयों को बुलाकर जय जो भावे, जो तुम्हें अच्छा लगता है वो खा लो। जय का मतलब जीमना होता है, खाना होता है।
या कह रही है माता कौशल्या कि भाइयों को बुलाकर जो कुछ अच्छा लगे वह खा लो। गई निछावरी मैया, माता तुम्हारे निहोरे कर रही है, तुम्हारे ऊपर मैं स्वयं को न्योछावर करती हूँ। यहाँ कौशल्या कह रही है कि बोली जई जो भावे गई निछावरी मैया, माता कौशल्या है तुम्हारे निहोरे कर रही है, तुम्हारे ऊपर न्योछावर हो गई है, अपने आप को न्योछावर करती है। आगे कवि तुलसीदास जी कहते हैं कि कबहू समुझी वन गमन राम को रही चकी चित्तर लिखी सी। और फिर अचानक उन्हें ध्यान आता है कि राम यहाँ नहीं हैं, वन में चले गए हैं, तो यह बात सोच करके वो चकित होकर चित्र लिखी सी जड़वत हो जाती है। एक चित्र के समान एक जड़वत हो जाती है। जिस प्रकार चित्र चित्र होता है वह जड़ की भांति होता है, उसमें चलन की गति नहीं होती है। उसी प्रकार से जो माता कौशल्या है वह भी राम को वन में गया हुआ जब उन्हें ध्यान में आता है कि राम वन में गमन कर गए हैं, राम वन को चले गए हैं, यह सोचकर वे चकित हो जाती हैं और चित्र के समान जड़वत हो जाती हैं। तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसीदास वह समय, तुलसीदास जी कहते हैं कि उस समय जब वो चित्र के समान जड़वत हो जाती हैं, उस समय कहते हैं लागती प्रीति सिखी सी, किसी उस समय माता जो कौशल्या हैं वह मोरनी के समान प्रतीत होती हैं, जो मोर की प्रतीक्षा में है और उसके वियोग में रात दिन अश्रुधारा बहा रही है। यहाँ तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसीदास वह समय कहे थे, तुलसीदास जी कहते हैं कि उस समय माता जो कौशल्या है लागती प्रीति सिखी सी, सिखी सी या मोरनी के समान है, सिखी शब्द का अर्थ होता है मोरनी। उस समय माता कौशल्या उस मोरनी के समान प्रतीत होती हैं जो मोर की प्रतीक्षा में है और उसके वियोग में रात दिन अश्रुधारा बहा रही है। उसी प्रकार जो माता कौशल्या हैं वो भी राम के वियोग में अश्रुधारा प्रवाहित कर रही हैं। यहाँ बच्चों इसके विशेष की बात करें अपन तो इसका विशेष इस प्रकार रहेगा। विशेष का पहला बिंदु बच्चों इससे रहेगा, वात्सल्य वियोग का सुंदर वर्णन किया गया है। कवि की भाषा साहित्यिक लाक्षणिकता से युक्त, बोधगम्य एवं अंतर्मन को छू लेने वाली है। अगला बिंदु है, सरस ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है, वात्सल्य वियोग रस एवं माधुर्य गुण का प्रयोग हुआ है। कवि अपने मंतव्य को प्रकट करने में सफल रहे हैं। कवि के शिल्प विधान में सहजता विद्यमान है। प्रीति सिखी सी एवं चित्र लिखी सी में उपमा अलंकार का प्रयोग हुआ है। बच्चों यहाँ सी सी जो सूचक शब्द हैं इसके कारण उपमा अलंकार का प्रयोग हुआ है। कौशल्या अत्यधिक वियोग के कारण उन्माद की दशा को प्राप्त कर चुकी है। उन्माद बच्चों एक दशा है वियोग की जिसमें पागलपन की स्थिति हो जाती है। यहाँ सुंदर वर्णन किया गया है उन्माद की दशा का माता कौशल्या के माध्यम से। और अगले लास्ट वाले विशेष के बिंदु की अपन बच्चों बात करें तो अगला जो बिंदु है वह है कवि तुलसीदास राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि एवं अपने समय के प्रतिष्ठित व्यक्तित्व रहे हैं।
इस प्रकार से बच्चों, इस पहले पद का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेष आपने देखा है। इसके साथ ही प्यारे बच्चों, हम आपको बताना चाहेंगे कि संदर्भ, प्रसंग और विशेष एक बहुत बेहतरीन तरीके से कैसे लिखा जाता है, इसका एक अलग से वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है, वहाँ से आप देख सकते हैं। धन्यवाद।